तो हेलो जी, कैसे हैं आप सब लोग? मैं आपका दोस्त है ASA_HELPER और आज के वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले एक और नया puzzle. तो यार इस puzzle में हमें कहा गया है कि अर्पित है, मान लो एक लड़का है अर्पित, उसका नाम अर्पित है, उसके पास चॉकलेट्स हैं अलग अलग वेट की, जितनी भी चॉकलेट्स हैं उन सबका वेट अलग है, ठीक है। लेकिन जब भी वो ईट करता था ना, जब भी वो एक chocolate खाता था तो वो उस chocolate को खाता था जो कि एक लाइन में अगर मान लो दस chocolate पड़ी हैं तो वो स्टार्टिंग से अगर वो स्टार्ट करेगा तो वो खाएगा तीन चॉकलेट्स जो कि इकट्ठी रखी होंगी, और उन तीन चॉकलेट्स में से जो भी मीडियन होगा ना तीन, तीनों chocolate का, वो उस वेट की chocolate को खा लेगा। तो तुम्हें ये बताना है कि लास्ट में जब वो ऐसा करता जाएगा तो सारी चॉकलेट्स में से कौन सी दो चॉकलेट्स जो हैं वो लास्ट में बच जाएंगी जिसे वो रैप करके गिफ्ट कर देगा, ठीक है। तो मैं चाहूँगा वीडियो को पॉज करें, ये एक ईजी puzzle है, थोड़ा सा सोच कर देखें। तो मैं उम्मीद करता हूँ यार आपने सोच लिया होगा। तो मैं इसे एक एग्जांपल के साथ समझाता हूँ यार। मैंने एक एग्जांपल ले लिया, मैंने क्या कहा कि मान लो कि जो चॉकलेट्स हैं ना वो मेरे पास, मेरे पास छः चॉकलेट्स हैं, जिसमें पहली chocolate का जो वेट है वो वन ग्राम है, दूसरे का टू ग्राम, तीसरे का थ्री ग्राम, फोर्थ का फोर ग्राम और फिफ्थ का फाइव ग्राम और सिक्स का सिक्स ग्राम। तो अभी इनिशियली मेरे पास कितने chocolate हैं यार, one two three four five six, छः chocolate हैं और इन छः का वेट क्या है, छः का वेट भी सेम ही है। मैंने ये सिंप्लिसिटी के लिए इनका वेट इनके नंबर्स के इक्वल ही ले लिया। तो यार मैं जब मीडियन लूँगा इन पहले तीन का, क्योंकि उसने कहा कॉन्सिक्यूटिव थ्री, जो कॉन्सिक्यूटिव थ्री होते हैं यार उनका जो है मुझे आ, उन तीनों में से कॉन्सिक्यूटिव थ्री जो है ना उनमें से जो मीडियन आएगा उसका chocolate खाना है। तो मुझे पता है यार इनमें से जो तीन नंबर्स है, अगर तीन नंबर्स का मैं मीडियन लेता हूँ तो हमेशा मिडल वाला आएगा। तो ऐसे ही अगर मैं जब ये मीडियन जो है वो मिडल आया तो मैं टू ग्राम की जो chocolate है उसे खा लूँगा, क्योंकि ये मेरा मीडियन था तीन चॉकलेट्स का। अब जो दो ग्राम वाली chocolate थी वो हो गई ख़त्म, तो अब कितनी चॉकलेट्स बच गई, अब बच गई one three four five six वाली chocolate जिनका वेट है। तो अब जब ये बच गई मेरे पास तो अब मैं क्या करूँगा, मैं फिर से मीडियन निकालूंगा। तो पहले तीन का फिर से मीडियम निकाल मीडियन निकाला। अब जब मीडियन निकाला तो अब निकली थ्री ग्राम वाली chocolate, क्योंकि वो सेंटर पे है, तो मैंने थ्री ग्राम वाली chocolate खा ली। फिर उसके बाद कितनी चॉकलेट्स बच गई, चार chocolate बची। इन चार chocolate में कौन कौन सी बच गई, वन ग्राम वाली, four gram, five gram, six gram, ठीक है। तो मैंने जब थ्री ग्राम की खा ली थी तो मेरे पास ये चार बची। अब मैं फिर मीडियन निकालूंगा तो मीडियन मेरे पास क्या आएगा, इस बार मैं मीडियन निकालूंगा तो मेरे पास मीडियन आएगा इन पहली तीन चॉकलेट्स का फोर ग्राम, तो मैंने फोर ग्राम वाली chocolate खा ली। अब मेरे पास कितनी चॉकलेट्स बच गई, ये तीन, और इनका वेट है one gram, five gram, six gram. इन तीन का जो मीडियन निकालेंगे वो क्या आएगा, फाइव ग्राम, क्योंकि वो सेंटर पे, तो मैंने फाइव ग्राम वाली chocolate भी खा ली। अब इसके बाद दो chocolate जो बच रही हैं वो है वन ग्राम और सिक्स ग्राम वाली। तो इससे यार मुझे ये समझ आया कि जो दो वेट्स की chocolate सबसे लास्ट में बचेंगी वो होगी वो chocolate, एक chocolate वो होगी जो उन सब वेट्स में सबसे छोटी chocolate है, मतलब सबसे कम वेट वाली जो chocolate है वो बच जाएगी, और एक chocolate वो बच जाएगी जो सबसे ज़्यादा वेट वाली है।
तो हमें तो यार हमें जैसे बताया नहीं गया था, मैंने ये एग्जांपल लेके बस समझाने की कोशिश करी है। तो इसका आंसर हमेशा यही रहेगा इस puzzle का कि जितनी भी चॉकलेट्स पड़ी हैं उनमें से सबसे मिनिमम वेट वाली चॉकलेट बचेगी और सबसे मैक्सिमम वेट वाली chocolate बचेगी। तो यार इस puzzle में बस इतना ही था। मैं आपका दोस्त ASA_HELPER, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में एक नए puzzle के।